अब समर वेकेशंस का टाइम होता है तो इनकी टीचर इन्हें लाई होती है पूल के पास और कहती है आज तुम्हारा पूल डे होगा। ये सुन के सभी बच्चे खुश हो जाते हैं और कहते हैं मिस ओ बेस्ट है। को कहती है तुम बेवकूफ़ इतने प्रिपेयर्ड थे कि स्विम सूट पहन के आ गए। इनकी टीचर अब कहती है लेकिन तुम अभी भी टेस्ट ही दोगे यहाँ पर। ये सुन के सभी हैरान हो जाते हैं। अब यहाँ एकदम से ज़मीन हिलने लगती है और पूल के दो हिस्से हो जाते हैं और ये बच्चे सभी इसके अंदर गिर जाते हैं। और जब ये ऊपर आते हैं तो सामने एक बड़ा सा ओशन होता है। तब इनकी टीचर ऊपर हेलीकॉप्टर से कहती है ये ओशन नहीं है, ये बस एक बड़ा सा पूल है और यहाँ पर ही तुम्हारा आज का टेस्ट होगा। जो भी स्टूडेंट सभी आंसर सही देंगे वो किनारे पे जा सकेंगे। गुड लक सभी को। अब ये बंदा को का स्विम सूट देखने लगता है और कहता है ये तुम पे बढ़िया लग रहा है। ये सुन के को इस पर चिल्लाने लगती है और इसकी नाक से खून निकलने लगता है और ये पानी में नीचे चले जाता है। शोकात्सु कहता है जब तक मेरे पास हाकू जैसा पेन है मैं नहीं हारूंगा। और को से कहता है चलो जल्दी से ये टेस्ट ख़त्म करें। अब इनका टेस्ट शुरू हो जाता है और को लिखने लगती है आंसर्स। यहाँ पे एग्जामिनर को ना देख के कुछ बच्चे चीटिंग करने लगते हैं, लेकिन तभी कोई इन्हें नीचे पानी में खींच लेता है और तभी यहाँ पर एक बोलने वाली बड़ी सी शार्क आ जाती है और ये है इनके एग्जामिनर जिसके पास है एक इलेक्ट्रॉनिक ब्रेन। और अब ये यहाँ इन सभी को चीटिंग करने से रोकेगी। ये अपनी और भी साथियों को बुला लेती है और ये सभी शार्क्स बच्चों के कपड़े फाड़ने लगते हैं। ये बंदा कहता है ये शार्क टेस्ट में इंटरफेयर क्यों कर रही है। जो भी बच्चे अब चीटिंग का सामान लाए होते हैं चीटिंग करने के लिए, ये उन सभी के कपड़े फाड़ रही होती है और सभी को यहाँ से गायब कर देती है। अब शोकात्सु और ये लड़का हाकू और को को देखते ही जा रहे होते हैं और इसकी फिर से नाक से खून निकल जाता है और ये पानी में गिर जाता है। ये शार्क अब एक टेक्निक यूज़ करती है जिसका नाम होता है कोगा सेनपू, जो एक बड़ा सा पानी में बवंडर पैदा कर देता है जिससे सभी शार्क को ये पूरे एरिया में फेंक देता है और ये सभी बच्चों को पकड़ लेती है। ये को और हाकू भी अटैक करने आ रहे होते हैं। तभी शोकात्सु शिनरा बांसों का यूज़ करता है और इन्हें बचा लेता है। ये शार्क शोकात्सु की तरफ आने लगती है। शोकात्सु कहता है ये दोनों एल टाइप स्टूडेंट है, लेकिन इस शार्क को इन पर डाउट होता है। बाकी की छोटी शार्क सभी बच्चों को एक एक करके ले जा रही होती है। शोकात्सु कहता है तुम इसे टेस्ट कैसे कह सकती हो? ये कहती है ये टेस्ट है, यहाँ मैं डिसाइड करूँगी कि तुम ह्यूमंस इस वर्ल्ड में रहने लायक हो या नहीं। हम शार्क्स क्लैन उन सभी क्रिएचर्स को जो सरफेस में रहते हैं उनको अपने अंडर ले आएंगे और उन पर राज करेंगे। दूसरी तरफ ऊपर हेलीकॉप्टर में ये आदमी कहता है कि इसके electronic brain out of control हो गया है। टीचर कहती है I hope कि सब ठीक होंगे।
नीचे ये शार्क कहती है, आपसे सरफेस पे हम राज करेंगे, सब कुछ डिस्ट्रॉय कर दो। शोकासु इन्हें रोकने का ट्राई करता है, लेकिन ये शार्क जो है बहुत ही ज़्यादा होते हैं और शोकासु इन्हें रोक नहीं पाता। तभी ये बंदा आ रहा होता है शोकासु की हेल्प करने के लिए, लेकिन रास्ते में ये को को देख लेता है जिसके कपड़े थोड़े से फट चुके होते हैं और उसे देख के इसकी नाक से फिर से खून निकलने लगता है और ये नीचे पानी में गिर जाता है। शोकासु कहता है, हाकू मैं हमारे मैचिंग पेन की कसम खाता हूँ, मैं इसे डिस्ट्रॉय कर दूंगा। और एक सीक्रेट टेक्निक यूज़ करता है अपनी, जिसका नाम होता है शिपू डोटो, और ये पानी में रोटेट होने लगता है स्पीड में और एक हवा का बवंडर बन जाता है और सभी बच्चे इससे पानी से बाहर आ जाते हैं। इतनी पावर देख के शार्क भी हैरान होती है और इसका ब्रेन कुछ भी एनालिसिस नहीं कर पा रहा होता। और शोकात्सु कह रहा होता है, हाकू ये लव की पावर है। और अब शोकात्सु और भी पावर लगा देता है और ये शार्क भी इस बवंडर में आ जाती है और इसका ब्रेन भी टूट जाता है। सभी बच्चे काफ़ी खुश हो जाते हैं और को अपना टेस्ट कंप्लीट करके शोकात्सु को दे देती है और शोकात्सु इसे कॉपी कर लेता है और टेस्ट कंप्लीट हो जाता है। अब ये सब ये लड़की देख के कहती है ये बढ़िया है, और ये लड़का कहता है ये इंटरेस्टिंग नहीं होता अगर ये बढ़िया नहीं होता तो। ये वही बंदा होता है जो शोकात्सु को पेन की शॉप पे मिला था। तभी पीछे से इस पर एक शार्क अटैक कर देती है, लेकिन ये इसे बिना टच करे एक ही सेकंड में ख़त्म कर देता है और कहता है बढ़िया। शोकात्सु मुंह में, लगता है वो तुम ही हो जो मेरे हार्ट स्ट्रिंग्स बजा रहा था। और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पे एंड हो जाता है।